है। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देखिए यहाँ पे लाल बटन सब्सक्राइब का दबा दीजिए। अच्छे अच्छे वीडियोस हम बनाते रहते हैं, आप देखते रहिए। और चलिए बढ़ते हैं हम आगे की ओर। आज का जो हमारा स्टॉक है उसका नाम है sakuma export लिमिटेड। आज बीएसई पे मतलब मार्च 22 2019 है और चार बज चुके हैं, मार्केट क्लोज हो चुकी है। अट्ठाईस रुपये पैंसठ पैसे का भाव यहाँ पे है। और 52 वीक जो लो बनाया था इसने तेरह रुपये पचासी पैसे का और हाई था बयालीस रुपये पैंतालीस पैसे का। अब इसकी बात हमने क्यों की, जबकि इसके पहले भी एक वीडियो में बना चुका हूँ sakuma exports पे। और ये देखिए यहाँ पे 20 मार्च को 20 मार्च को अचानक यहाँ से चलते हुए बत्तीस रुपये से चलते हुए सीधे आके यहाँ पे धड़ाम से छब्बीस रुपये पचपन पैसे का इसने लो बनाया था। मतलब सीधे 12 परसेंट से 16 परसेंट के बीच में उस दिन टूट गया था, फिर भी रिकवर कर लिया इसने। अट्ठाईस रुपये के आसपास क्लोजिंग हुई थी इसकी। और आज भी देखिए यहाँ पे जो बाईस मार्च को भी आज के दिन अट्ठाईस रुपये एन एस सी पे सत्तर पैसे और अट्ठाईस रुपये पैंसठ पैसे बी एस सी पे क्लोज हुआ है। अब देखिए यहाँ पे सेंटीमीटर में लोग कह रहे हैं hundred percent buy it buy it. ऐसी क्या न्यूज़ आई थी जो अचानक उस दिन टूट गया था बारह से सोलह परसेंट के करीब? मार्केट में ऐसी कोई न्यूज़ मुझे पता नहीं चली इस कंपनी के बारे में या कुछ ऐसा आया, पता ही नहीं चला। मुझे लगता है वॉल्यूम की वजह से ही हुआ होगा ऐसा। और देखिए मार्केट कैप है इसका 610 करोड़ रुपए, माइक्रो कैप कंपनी है, बुक वैल्यू है ग्यारह दशमलव तीन पाँच की, ईपीएस हम देख लेंगे। इंडस्ट्री पी है चवालीस दशमलव एक एक की और डिलीवरेबल है बत्तीस परसेंट। देखिए टोटल डेप्ट इस पर पैंतालीस करोड़ रुपए का है और हम रिजल्ट आगे भी देख लेते हैं दूसरे साइड पे डिटेल्स में। About the company, Sakuma Export Limited is engaged in the business of trading and exports of commodities, merchandise from India, and the company is engaged in export of various commodities like red spirit, lentils, onions, peanuts, uh, peanuts in shell, brass items, sugar, wheat, flour, soybean meal, rapeseed meal, chilli, jaggery, watermelon, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। अब मैं पढ़ूंगा नहीं, समय लग जाएगा काफ़ी। और इसकी वेबसाइट पे भी हम हल्का सा नज़र मार लेते हैं। देखिए international trade of agro commodities, sugar and by products, oil and seeds, grains, dals, spices, ये सारे ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं खाने पीने के। ये बाहर अलग-अलग कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करती है कंपनी और ज़बरदस्त मार्जिन इसको कमाने का अवसर मिलता है इस पर। तो कंपनी बहुत ही बढ़िया है, ट्रेडिंग की कंपनी है, डिस्ट्रीब्यूशन की कंपनी है और average quality company as per management, risk, growth, capital structure. Sales growth है 41% की, बहुत ज़बरदस्त। E B I T growth is forty four, forty five point five five percent की और नेट डेट इक्विटी है नेगेटिव।
अभी देखिए यहाँ पे एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे दिखा रहा है अट्ठाईस to twenty eight to thirty four की, तो ट्वेंटी एट पे तो ऑलरेडी ट्रेड कर रहा है, थोड़ी सी कमी है, नहीं तो फेयर पे आ जाएगा। और मुझे यहाँ पे लो बनाया था तेरह रुपये समथिंग का, मुझे नहीं लगता कि इससे नीचे और माइक्रो कैप कंपनी ऑब्वियसली अगर सेंसेक्स पे दबाव पड़ेगा तो ये डाउन आएगी। अगर आप लोगों को ऐसा मौका मिलता है हर डाउन पे इसको ख़रीदिए, हर डाउन पे, क्योंकि अभी ये बहुत ही अच्छी कंपनी है। और इसका देखिए आर ओ ई है twenty point two five percent की, आर ओ सी ई है twenty five point six three percent की। फाइनेंशियल ट्रेंड है वेरी पॉजिटिव, स्कोर ट्वेंटी फाइव। और return देख लीजिए एक बार, दस सालों में छियालीस सौ पचहत्तर परसेंट का return है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त। अगर आपने एक लाख रुपए लगाए तो छियालीस लाख पचहत्तर हज़ार हो चुके होते, पैंतालीस लाख इवन आपका भी एक लाख रुपए ऐड करके। और पाँच सालों में देखिए पंद्रह सौ परसेंट के करीब, चौदह सौ छियानवे परसेंट के करीब return दिया है, जो कि ज़बरदस्त है। चार सालों में तेरह सौ उनतालीस परसेंट की बहुत ही बढ़िया return है। तीन सालों में तीन सौ तेईस परसेंट के return है, ये भी कमाल के हैं। दो सालों में साढ़े तीन सौ परसेंट के रिटर्न्स हैं, ज़बरदस्त है। और एक साल में एट्टी फाइव परसेंट के return है। और क्या चाहिए आपको, आप बताइए मुझे अब, और आपको क्या चाहिए? इतने ज़बरदस्त return है, अब क्या मल्टी बैगर नहीं है? अरे इतने बढ़िया बढ़िया return दे रहे हैं, अब क्या चाहिए? ईयर टिल डेट में यहाँ पे जो है जनवरी से तेरह परसेंट की जिन्होंने पैसे लगाए हैं नेगेटिव में है, और सिक्स मंथ में जिन्होंने पैसे लगाए हैं थर्टी फोर परसेंट का उनको प्रॉफिट है, और थ्री मंथ्स में एलेवन परसेंट की नेगेटिव में है, वन मंथ में ग्यारह वो सॉरी सोलह परसेंट के नेगेटिव में है, और वन वीक में चौदह परसेंट के नेगेटिव में है, और वन डे मतलब आज एक दशमलव सात आठ परसेंट की अपसाइड है। तो अभी ये परसों ही ज़बरदस्त इसमें गिरावट आई थी, फिर ये रिकवर करने लगा, अट्ठाईस पे आ गया बत्तीस से। और ये देखिए इसके नतीजे रहे सितंबर अठारह से दिसंबर अठारह के क्वार्टर के। नेट सेल्स में पाँच दशमलव आठ एक परसेंट की बढ़त है, और नेट प्रॉफिट में भी तीन दशमलव तीन आठ परसेंट की अपसाइड है, बढ़त है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी ये बराबरी है और थोड़ी सी बढ़त भी ज़ीरो दशमलव छः पाँच की परसेंट की बढ़त है, जो कि ज़बरदस्त है। और हाफ ईयरली भी देख लेते हैं, हाफ ईयरली में नेट सेल्स में थोड़ी सी डाउन है, साढ़े चार परसेंट करीब। बाकी नेट प्रॉफिट में भी यहाँ पे सेवेंटी वन परसेंट की बढ़त है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी एक दशमलव दो आठ की परसेंट की बढ़त है। शेयर होल्डिंग में देखिए यहाँ पे जो सितंबर अठारह में थी, दिसंबर अठारह में एज इट इज़ है fifty seven point nine seven percent की होल्डिंग है। और गिरवी यहाँ पे थोड़े से शेयर रखे हैं नौ दशमलव आठ सात परसेंट की, मतलब करीब दस परसेंट के आसपास इनके शेयर्स यहाँ पे गिरवी रखे हुए हैं, जो कि ये थोड़ा सा इनका एक माइनस पॉइंट है। और म्यूचुअल फंड्स के ज़ीरो हैं, एफ I S भी ज़ीरो हैं, और इंडिविजुअल जो इन्वेस्टर्स हैं वो हैं twenty point three five percent, मतलब बीस परसेंट के आसपास इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं।
अब इतनी छोटे प्राइस माइक्रो कैप कंपनी जो है, अट्ठाईस रुपये का स्टॉक है आज के टाइम पे, उसका एक रुपये डिविडेंड इन्होंने 19 सितंबर 2018 में पे किया था लास्ट डिविडेंड। और sakuma exports अपनी इंडस्ट्री में बीसवें नंबर पे है। दोस्तों, मैं ये बताना चाह रहा था कि ये कंपनी में अचानक मेरी नज़र बनी हुई थी, बहुत गिरावट आ गई थी उस दिन और कुछ लोगों ने अच्छी बाइंग भी की होगी। तो ऑब्वियसली अगर कोई भी स्टॉक प्राइस अगर वैल्यूएशन एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे आता है और अगर किसी को फेयर वैल्यूएशन या फिर अट्रैक्टिव वैल्यूएशन या फिर ऐसे वेरी अट्रैक्टिव पे मिलता है तो ज़रूर खरीदा खरीदारी करनी चाहिए। बहुत ही अच्छी कंपनी है और मैंने भी कुछ शेयर्स इस कंपनी के लिए हुए हैं। फिर भी कोई भी स्टॉक लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर मशवरा कर लें, क्योंकि ये शेयर मार्केट है और कभी भी उतार चढ़ाव लगा ही रहता है। और हाँ, हमेशा लॉन्ग टर्म पर्पज़ से ही मैं मशवरा देता हूँ या बुलिश रहता हूँ, ऐसा मान के चलें। Thank you for watching this video. धन्यवाद।